सश्याका स्काइन्यूस पंजाब देखरे सारे दिर्षकान तो स्वागत है ते मैं हाँ थोड़े नाळ बिवेक कुमार पोलस यादगारी दिवस मौक के देश दे ग्रह मंतरी अमित शादे वलों शहीदी समारक ते पॉंच के जिथे शहीदानों शर्दाँ जिली दिती गई उत्धे उनाने शहीदान परिवारान दे नार सदपावनादी भी पुश्टी कीती है केंदरी ग्राहमांतरी अमित शाह दे वलो शहीद होए चछती हजारतों बादपुल से मलाजमानों शर्दाजली दिती गई इस मौके देश नो संबोधन कर देश केंदरी ग्राहमांतरी ने किया कि अत्वाद दी नसलबाद आते उत्तर पूरब विच बगावद देश देश दे तेन होट स्पॉर्ट एल डवल्यू उत्तर परदेश जम्मू कश्मीर विच होन शांती दी स्थापना होगी है इस देनाली संबोधन कर देश अमिच शा ने किया कि नरेंदर मोदी दी अगवाई वाली सरकार ने आत्वाद खिलाफ बेलकुल बरदाशना करन दी निती नू कायम राख देश सक्त कानून बनाए हैं उना कै कि सरकार पोल्स बलादे आधुनी करन ली पोल्स टेकनोलजी मिशन दी स्थापना करके उसनों दुनिया दी सबतो बदिया आत्वादी बिरोद्ध फोर्स बनाउन ली विकम कर रही है अमिच्षा ने कै कि नरेंदर मोदी दी अगवाई वाली सरकार ने अपरादे कन नया पर नाली वेच ब्यापक बदलाली संसद वेच तिन बेल पेश कीते ने ये तिने बेल डेड़ सो साल पुराणे कन नादी थान लेंगे अते सारे नागरिकांदे सविदाने का अधिकारां दी गरंटी देंगे इस दे नाली ग्रह मंत्री अमिच्छा ने कया कि पामेगा लातवाद ना लड़न दी या फिर अपराद नू रोकन दी पीडगे कनून बिवस्था बढ़ाई रखन दी होवे ता कुदरती आफ्ता समय टालमान के लोकन दी रख्या करन दी होवे पोल्स कर्मिया ने हर स्तीती वेच खोद नू साबत कीता है इस दे नाली उना कया कि अजादी मगरो देश सेवा करदे आपनी जान कुर्बान करन बाले 36,200 पजा पोल्स कर्मिया नू शर्दाजली पेट करदा हाँ अते राष्ट निर्मान प्रती पोल्स कर्मिया दे बलिदान अते समयर पनू मानता दिन दा हाँ इस दे नाला मिट शाने होड़ की कुछ क्या आउ सोन देआ मित्रों हम सभी जानते हैं किसी भी देश की सिमा की सुरक्सा हो या आंतरिक सुरक्सा का मामला हो सजग पुलिस तंत्र के बगएर ये संबव हो ही नहीं सकता और मैं जब से सारवजनिक जीवन में आया हूँ तब से इस बात का अनुभव भी करता हूँ और बार बार दोहराता हूँ कि सभी सरकार के लिए देश के लिए काम करने वाले सभी कर्मियों में सबसे कठीन अगर किसी की ड्यूटी है तो पुलिस के जवानों की होती है दीन हो या रात ठंड हो या घर्मी त्योहार हो या आम दिन कभी पुलिस का जवान अपने परिवार के साथ ना दिपावली मना सकता है ना इद ना होली वो हमेशा रक्षा बंधन जैसे मौके पर भी सुचारू रूप से देश चले इसके लिए ड्यूटी पर तैनात होता है इतनी लंबी भू सिमा पर अपने जिवन के स्वर्णिम वर्स परिवार से दूर रेकर बच्चों से दूर रेकर बुड़े माबाप से दूर रेकर देश की सिमाओ की सुरक्षा में निकालना और वीर्ता, सौरिय और बलिदान के साथ देश को सुरक्षित करना है चाहे आतंकवादियों से टक कर लेनी हो, चाहे अपरात की रोकदाम करनी हो, चाहे विशाल भीड के सामने कानून और व्यवस्ता की परिस्तिती को बनाए रखना हो आपदाओं और दुरगटनाओं में ढाल बनकर आम जीवन को सुरक्षित करना हो, आम नागरिक को सुरक्षित करना हो या कोरोना जैसे कठीन काल के अंदर भी सबसे पहले पंग्ती में रहकर नागरिकों की सुरक्षा से लेकर अंतिम संसकार तक की सारी जिम्मेदारियां चूप चाप निभानी हो, हमारे देश के पुलिस के जवानों ने हर मौके पर अपने आपको साबित किया है पिछले एक साल में 188 पुलिस कर्मियों ने ड्यूटी के दौरान अपनी जान गवाई है एक सितंबर 2022 से 31 अगस्त 2023 तक ए 188 जवानों ने देश की सुरक्षा के लिए और देश की कानून और व्यवस्ता को ठीक बरकरार करने के लिए अपना सर्वोच बलिदान दिया है भी बड़े मन पुर्वक याद करकर स्रद्धान जली देना चाहता हूं मित्रों आने वाले दिनों में हमारे देश के प्रदान मंत्री जी ने देश के अमरूत काल्ग में का आहवान किया है आजादी के 75 साल का वर्ष समाप्थ हुआ भी संकल्प लिए हैं और इस सारे संकल्पों का संपूट हमें आने वाले दिनों में हमारा जो लक्स है दुनिया में हर क्षेत्र के अंदर सर्वोट्चिस्तान पर पहुंचना इसको सिद्ध करते हुए कोई नहीं रोक्स